यूं तो 2024 लोकसभा चुनाव आने में अभी दो साल का वक्त है, लेकिन सभी पार्टियां अभी से ही इसकी तैयारी में लग गई है। लेकिन जो सबसे बड़ी पार्टी भाजपा है, उसकी तैयारी देखिए किस तरीके से होगी और क्या तैयारी को लेकर के हो रहा है और सबसे पहले इसकी शुरुआत किस राज्य से भाजपा करने जा रही है, वो आज हम आपको खबर में बताने जाएंगे। वो Bihar राज्य है जहां से भाजपा 2024 लोकसभा चुनाव की तैयारी करने जा रही है और Bihar में वो कौन सा क्षेत्र है, कौन सा इलाका है जहां से इसकी शुरुआत होने जा रही है। तो आपको बता दें कि सीमांचल का वो इलाका रहेगा जहां से भाजपा अपने चुनावी जो रैलियां हैं, जो चुनावी 2023 की तैयारी है, वहां से शुरुआत करने जा रही है। चलिए हम आपको पूरा जो खबर है विस्तार से आपको आगे बताते हैं। देश के गृह मंत्री अमित शाह आने वाले 23 सितंबर को दो दिवसीय दौरे पर Bihar आ रहे हैं। इस क्रम में वो पूर्णिया और किशनगंज जिलों का दौरा करेंगे। गृह मंत्री अमित शाह 23 सितंबर को पूर्णिया में एक आम सभा को संबोधित करेंगे। इसके बाद वो पूर्णिया और आसपास के जिलों और मंडलों के पदाधिकारियों के साथ आयोजित की गई बैठक में शामिल होंगे। अगले दिन यानी 24 सितंबर को केंद्रीय गृह मंत्री की सरकारी अधिकारियों के साथ बैठक होगी, जिसमें वह सीमांचल के हालात को समझने की कोशिश करेंगे। 24 सितंबर को ही शाम के वक्त किशनगंज जिले के मंडल और जिला पदाधिकारियों के साथ आयोजित बैठक कर क्षेत्र की समस्याओं को सुनेंगे केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह। Bjp लगातार कह रही है सीमांचल इलाके में किशनगंज, पुररिया, अररिया और कटिहार की डेमोग्राफी तेजी से बदल रही है। Bjp के एक नेता ने बताया कि किशनगंज, पूर्णिया, अररिया और कटिहार में मुस्लिम आबादी काफ़ी तेजी से बढ़ रही है। उनका मानना है कि सीमांचल के इलाके में रोहिंग्या और बांग्लादेशी मुसलमानों की संख्या तेजी से बढ़ रही है। Bjp का ने Bjp के जो नेता उनका ये भी कहना है कि सीमांचल के इलाके में बसे Bihar के मुसलमान ही रोहिंग्या और बांग्लादेशी मुसलमानों को बसाने का काम कर रहे हैं। उन्होंने बताया है कि किशनगंज में जहां मुसलमानों की जनसंख्या पिचहत्तर फीसदी से अधिक हो चुकी है, वहीं पूर्णिया में भी मुसलमानों की आबादी 50 फीसदी से अधिक तक पहुंच चुकी है। इसके साथ ही अररिया और कटिहार में भी मुसलमानों की संख्या अप्रत्याशित ढंग से बढ़ी है। Bjp नेता का यह भी कहना है कि सीमांचल के इलाके में मस्जिदों की संख्या ढाई गुना बढ़ गई है। इसके अलावा मदरसों की संख्या में भी तेज़ी से इजाफा हुआ है। उनका यह भी कहना है कि ऐसे कई इलाके हैं जहां मुसलमानों की आबादी भी नहीं, वहां मस्जिदों का निर्माण करने के साथ साथ मदरसों को खोला गया है। Bihar की एनडीए सरकार में नीतीश मंत्रिमंडल के सदस्य और राजस्व सुधार मंत्री रहे रामसूरत राय भी कह चुके हैं कि पूर्णिया, अररिया, कटिहार और किशनगंज में एक विशेष समुदाय के स्थानीय लोगों की ओर से बाहरी लोगों का घुसपैठ कराया जा रहा है। तत्कालीन Bihar सरकार में रहे Bjp के मंत्री रहे Bjp के नेता रामसूरत राय ने कहा था, उन्हें स्थानीय लोगों ने बताया कि घुसपैठियों की ओर से विदेशी पैसे का ऑनलाइन इस्तेमाल कर बड़े पैमाने पर ज़मीनों को भी खरीदी जा रही है। उन्होंने ये भी कहा था कि कुछ दलालों की ओर से फर्जी कागजात के आधार पर घुसपैठियों को ज़मीन उपलब्ध कराई जा रही है। तो देखिए 2024 का प्लॉट जो है वो तैयार करने की कोशिश लगातार की जा रही है। वो अब तैयारी अब लगभग देखिए पूरी होने वाली है, क्योंकि 2024 आने में भले ही दो साल बाकी हो, लेकिन लोकसभा इलेक्शन को लेकर के भाजपा अभी से Bihar से तैयारी इसकी शुरुआत कर दी, क्योंकि पहले जब सत्ता में थे अब विपक्ष में आ गए हैं, लेकिन अब तैयारी Bihar से मजबूत करनी होगी और अलग-अलग राज्यों में यहाँ से रणनीति बना करके काम करेंगे। क्योंकि जिस तरीके से सीमांचल का इलाका कहा जा रहा है, आ, मुस्लिम का बहुल इलाका है, वहाँ पर Bjp अपना पकड़ बनाना चाहती है और वहाँ पर प्रशासनिक स्तर पर किस तरीके से मजबूत किया जाए और किस तरीके से क्या लूपहोल्स हैं, इसको भी देखने की बात हो रही है। केंद्रीय गृह मंत्री जब आएंगे तो तमाम अधिकारियों से भी बात करेंगे और अलग-अलग प्रमंडल के जो भाजपा के अधिकार मतलब आ, पार्टी के जो संगठन के आ, अधिकारी हैं उनसे बात करेंगे और साथ ही साथ 24 की तैयारी का आगाज़ शुरू होने वाला है 24 सितंबर से, जब गृह मंत्री अमित शाह आएंगे। और देखिए साफ तौर पर जिस तरीके से लगातार कहा जाता रहा है, सीमांचल का इलाका राजद के लिए भी मजबूत बताया जाता है और सीमांचल का इलाका jdu के लिए भी मजबूत मजबूत बताया जाता है। ऐसे में jdu अब महागठबंधन के पाले में चली गई, यानी कि महागठबंधन के साथ सरकार बना ली है नीतीश कुमार, तो अब मजबूती वहां पर देखने को मिलेगा। ऐसे में कैसे वहां पर अपने सांसदों को जिताना है, किस तरीके से पार्टी को मजबूत करना है, कौन सा अपना आ, जो चेहरा है वो वहां पर उतारना है, जो बातें सामने आ रही है, भाजपा इस बार हिंदू मुस्लिम कार्ड हो या फिर हिंदुत्व का कार्ड को लेकर के Bihar में 24 पर सत्ता काबिज करने के लिए ये काम करने जा रही है। इसको लेकर के अभी से ज़मीन तैयारी में लग गई है। तमाम जो लोग हैं, तमाम जो नेता हैं, उनका बारी बारी से Bihar आना शुरू हो जाएगा। तो गृह मंत्री आएंगे, मुलाकात होगी तमाम नेताओं के साथ, दो दिनों का दौरा होगा, बैठक होगा, आम जनसभाएं होंगी। उसके बाद देखना होगा किस तरीके का राजनीति मोड़ लेता है, क्या बयानबाजियां शुरू होती है महागठबंधन के नेताओं की तरफ से हो या फिर भाजपा के नेताओं की तरफ से हो, ये देखना लाजमी होगा। फिलहाल इस खबर में इतना ही, हमें दीजिए इजाज़त, फिर मिलते हैं किसी बड़ी खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।